मध्य प्रदेश और बिहार समेत सात राज्यों की तेरह सीटों पर हुए विधानसभा उपचुनाव के नतीजे आ गए हैं। सभी सीटों पर 10 जुलाई को वोटिंग हुई थी। इनमें से कांग्रेस ने चार, टीएमसी ने चार, भाजपा ने दो, आप, डीएमके और निर्दलीय ने एक एक सीटें जीती हैं। इनमें बिहार की रुपौली विधानसभा सीट, पश्चिम बंगाल की रायगंज, रानाघाट दक्षिण और मानिकताला, तमिलनाडु की विक्रवांडी, मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा, उत्तराखंड की बद्रीनाथ, मंगलौर और पंजाब की जालंधर सीट शामिल है।
सात राज्यों की तेरह सीटों पर हुए विधानसभा उपचुनाव, कांग्रेस ने चार, टीएमसी ने चार सीटें और भाजपा ने दो सीट जीती। आप, डीएमके और निर्दलीय ने एक एक सीटें जीती। मध्य प्रदेश की अमरवाड़ा सीट पर भाजपा का कब्जा, हिमाचल प्रदेश की हमीरपुर सीट पर भाजपा का कब्जा। विधानसभा उपचुनाव में इंडिया गठबंधन का जलवा दिखा, जबकि एनडीए को मुंह की खानी पड़ी। हिमाचल में कांग्रेस ने दो तो भाजपा ने एक सीट जीती। वहीं उत्तराखंड उपचुनाव में भी पंजे का दम दिखा। मध्य प्रदेश के अमरवाड़ा की बात की जाए तो यहां भाजपा के कमलेश शाह करीब तीन हजार मतों से जीते। भाजपा के कमलेश शाह तिरासी हजार एक सौ पांच वोट उन्हें मिले। वहीं कांग्रेस के धीरेन्द्र सिंह इनवती को अस्सी हजार आठ सौ अठहत्तर मत मिले। बता दें, पिछली बार कमलेश शाह ने कांग्रेस के टिकट से भाजपा की मोनिका भट्टी के खिलाफ जीत दर्ज की थी। हिमाचल प्रदेश की देहरा, हमीरपुर और नालागढ़ सीटों पर उपचुनाव हुए थे। ये सीटें राज्यसभा चुनाव में बीजेपी का समर्थन करने वाले तीन निर्दलीय विधायकों के इस्तीफा देने के बाद खाली हुई थी। बीजेपी ने इन पूर्व निर्दलीय विधायकों को पार्टी में शामिल होने के बाद उनकी संबंधित सीटों से मैदान में उतारा था। कांग्रेस ने देहरा सीट पर मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की पत्नी कमलेश ठाकुर को उम्मीदवार बनाया। उन्होंने यहां बीजेपी के होशियार सिंह को नौ हजार तीन सौ निन्यानवे वोटों के अंतर से हराया। दो हज़ार बाईस में होशियार सिंह ने निर्दलीय जीत दर्ज की थी। हमीरपुर सीट पर बीजेपी के आशीष शर्मा ने कांग्रेस प्रत्याशी पुष्पेंद्र वर्मा को एक हज़ार पाँच सौ से अधिक वोटों के अंतर से हराया। वहीं नालागढ़ सीट पर कांग्रेस के हरदीप सिंह बावा ने बीजेपी के केएल ठाकुर को आठ हजार से अधिक मतों के अंतर से हराया। वहीं उत्तराखंड की मंगलोर विधानसभा सीट पर कांग्रेस और बीजेपी के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिली। कांग्रेस उम्मीदवार काजी मोहम्मद निजामुद्दीन ने यहां बीजेपी के करतार सिंह भड़ाना को सिर्फ चार सौ उनचास वोटों से हराया। बसपा प्रत्याशी उबैदुर रहमान तीसरे स्थान पर रहे। बद्रीनाथ सीट पर कांग्रेस के लखपत सिंह बुटोला ने बीजेपी के राजेंद्र भंडारी को पांच हजार से अधिक वोटों के अंतर से हराया। राजेंद्र भंडारी सीट से कांग्रेस के विधायक थे और लोकसभा चुनाव से पहले विधानसभा सदस्यता से इस्तीफा देकर बीजेपी में शामिल हो गए थे, जिस कारण ये सीट खाली हुई। उत्तराखंड की मंगलोर सीट बसपा विधायक सरवत करीम अंसारी की मृत्यु के बाद खाली हुई थी। बता दें कि मंगलोर में उनहत्तर दशमलव सात तीन प्रतिशत और बद्रीनाथ में बावन दशमलव दो छह प्रतिशत मतदान हुआ था, जबकि दो हज़ार बाईस के विधानसभा चुनाव में मंगलोर में पचहत्तर दशमलव नौ पांच प्रतिशत और बद्रीनाथ में पैंसठ दशमलव छह पांच प्रतिशत मतदान हुआ था।